हेलो फ्रेंड्स हमारे यूथ चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको स्कीन से जुड़ी समस्याओं को जड़ से खतम करने के बारे में बताएंगे चाहे कितनी भी भैंकर दाद, खाज, खुजली क्यों ना हो तीन दीन में ही जड़ से साफ हो जाएगी दाद, खाज और खुजली इसकीन से जुड़ी समस्याओं हैं इसमें तोचाप पर लाल रंग के छोटे-छोटे दाने होने लगते हैं खुजली बार-बार करने से इसकीन पर निसान और जलन भी होने लगती है आज कल बजार में खुजली मीटाने और दाद जल्दी ठीक करने के लिए अंग्रीजी दवा और एंटी-फैंगल क्रीम उपलब्ध हैं जो कुछ ही दिनों में दाद दूर करने में मदद करती हैं दाद, खाज और खुजली एक गंभीर चर्म रोग हैं यदि समय से इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो यह तवचा पर अपनी जड़े जमा लेती हैं और कितना भी एंटी-फैंगल क्रीम लगाएं ठीक होने के कुछ दिन के बाद पूना हो जाती हैं सरीर को साफ रखें और साफ सुत्रे कपड़े पहनें अगर सही तरीके से और सही समय पर खुजली का इलाज किया जाए तो इस समस्या को वढ़ने से रोक सकते हैं आज हम आपको बतानी जा रहे हैं कुछ घरे लून उसके जो घर पर आसानी से उपलब्द हो सकते हैं और इसका इस्तेमाल करके आप खुजली को जड़ से खतम कर सकते हैं जिसमें पहले नमर पर आता है ऐलोवेरा ऐलोवेरा में एंटी फंगल और एंटी बैक्टरियल गुर होते हैं जो स्कीन इंफेक्शन को खतम करने में शक्षम होता है उसके साथ में एलोवेरा में बीटामिन E होता है जो तवचा में नमी प्रदान करता है जिससे खुजली में आराम मिलता है दूसरे नमर पर नीम की पत्तियां पानी में नीम के पत्तियों को उबाल कर इस्तान करने से आराम मिलता है और एकजीमा की किटाड़ों भी नस्ट हो जाते हैं तीसे नमबर पर आता है गाजर गाजर को घीस लें और उसमें सेंधा नमक डाल कर हल्का गरम कर लें इसे दाद पर नियमित लगाने से दाद जड़ से चला जाता है चौथा और अंतिम नस्खा है पीपल की छाल खाज खुजडी के रोग में 50 ग्राम पीपल की छाल की राक तथा जरूरत के अनुसार चूना और घी मिलाकर अच्छी प्रकार से खरल करके लेप करने से लाब होता है तो आप इस लेबिटी का इस्तेमाल कर अपने आपको स्वास रख सकते हैं अगर आपको हमारा वीजियो प्रसंद आया तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में बताएं हमारा वीजियो आपको कैसा लगा